नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel में। आज हम बात करेंगे कि राज्य की परिभाषा, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी फंडामेंटल राइट्स और directive principle of state policy के संदर्भ हेतु जो राज्य की परिभाषा दी गई है उसके बारे में बात करेंगे। वैसे तो राज्य किसे कहते हैं, यह एक पॉलिटिकल साइंस का मुद्दा है कि किस भूभाग को हम राज्य कहेंगे। जैसे हम अगर देखें तो भारत में 28 राज्य हैं और भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में कहा गया है कि भारत राज्यों का संघ होगा। राज्यों का संघ जैसे बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात, तो ये सब राज्य हैं, कुल 28 राज्य हैं। परंतु पॉलिटिकल साइंस के दृष्टिकोण से इन्हें राज्य नहीं माना जाएगा। क्यों नहीं माना जाएगा, पहले हम उस पर बात करते हैं, उसके बाद हम फिर बात करेंगे कि मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्व, जो कि भाग तीन और भाग चार में राज्य की परिभाषा दी गई है, उसमें राज्य को किस व्यापकता के दृष्टिकोण से लिया गया है। तो पहले हम बात करेंगे कि बिहार, बंगाल, उड़ीसा, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, गुजरात पॉलिटिकल साइंस के दृष्टिकोण से राज्य क्यों नहीं है। तो पॉलिटिकल साइंस के दृष्टिकोण से राज्य के लिए कुछ शर्तें हैं। राज्य किसको बोलेंगे, तो राज्य के लिए चार आवश्यक शर्त है। तो पहला है कि निश्चित भूभाग होना चाहिए, उसके बाद जनसंख्या होना चाहिए, उसके बाद सरकार होना चाहिए और फिर संप्रभुता। राज्य के लिए इन चारों फैक्टर्स का होना जरूरी है। यानी राज्य तो उसको हम कहेंगे जिस, जिसके अंतर्गत की एक निश्चित भूभाग है, मतलब कुछ जमीन है, कुछ लैंड है, कुछ एरिया है। दूसरा है कि वहां कुछ जनसंख्या निवास करती हो, जैसे कि अंटार्कटिका महादेश है तो उसको हम राज्य नहीं कहेंगे। क्यों नहीं कहेंगे? क्योंकि वहां मानव की जनसंख्या है ही नहीं। उसी प्रकार अगर हम तिब्बत की बात करें तो तिब्बत को भी हम राज्य नहीं कहेंगे, क्योंकि वहां जनसंख्या तो है लेकिन उसका कोई जमीन नहीं है, कोई निश्चित भूभाग नहीं है। और उसी प्रकार अगर सरकार नहीं है, जैसे कि बहुत सारे खाना बदोशों की टोली या फिर जनजातियों की बहुत सारी जनसंख्या जिनका कि कोई निश्चित फॉर्मेट नहीं है, वहाँ सरकार नहीं है, तो इस प्रकार के संगठन को भी, इस प्रकार के समूह को भी हम राज्य नहीं कहेंगे। और अगर ये तीनों चीज हो मतलब जनसंख्या भी हो, निश्चित भूभाग भी हो, सरकार भी हो, परंतु संप्रभुता नहीं हो, तो उसको भी हम राज्य नहीं कहेंगे। अब आइए जैसे कि बिहार की बात करते हैं, तो बिहार को क्या है, बिहार के पास जमीन भी है, इसका एक क्षेत्रफल है, बिहार की जनसंख्या भी है, इसके अतिरिक्त यहाँ पर सरकार भी है, यहाँ मुख्यमंत्री राज्यपाल होते हैं। फिर भी पॉलिटिकल साइंस के दृष्टिकोण से बिहार एक राज्य नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि बिहार के पास जो राज्य होने के लिए सबसे जो आवश्यक तत्व है संप्रभुता, वो संप्रभुता नहीं है। तो बिहार की संप्रभुता कहाँ है? तो बिहार की संप्रभुता भारत की सरकार में, भारत देश में निहित है। यानी यहाँ की जो संप्रभुता है वो भारत में निहित है और भारतीय संप्रभुता ही यहाँ पे डोमिनेट करती है। सिर्फ बिहार ही नहीं, भारत के जितने भी राज्य हैं, 28 राज्य और जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, सभी की संप्रभुता जो है वो भारतीय गणराज्य में निहित है। यानी पॉलिटिकल साइंस के दृष्टिकोण से राज्य हम उसे कहेंगे जिसके पास ये चारों चीज हो, निश्चित भूभाग हो, जनसंख्या हो, सरकार हो और संप्रभुता हो। तो ऐसे में जब बिहार राज्य नहीं है, बंगाल राज्य नहीं है, उड़ीसा राज्य नहीं है, मध्य प्रदेश राज्य नहीं है, तमिलनाडु राज्य नहीं है, आंध्र प्रदेश राज्य नहीं है, तो राज्य है कौन? तो राज्य है भारत। यानी पॉलिटिकल साइंस के दृष्टिकोण से हम भारत को राज्य कह सकते हैं, पाकिस्तान को राज्य कह सकते हैं, अमेरिका को राज्य कह सकते हैं, आप और अन्य कोई भी देश ले लें तो उनको हम राज्य कह सकते हैं। रूस, चीन, जापान जो भी है, ये सभी राज्य हैं। बल्कि अब इसके अंदर जो है, जैसे बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, तो इन सभी को हम प्रोविंस कहेंगे। मतलब ये क्या है? यह एक प्रदेश है जो किसी राज्य के अंतर्गत आते हैं, या प्रोविंस है या STATE है। हालांकि STATE कहा गया है भारतीय संविधान में, परंतु पॉलिटिकल साइंस के दृष्टिकोण से जो देश हैं, 200 से अधिक जो देश हैं दुनिया में, तो उन्हें हम राज्य कहेंगे। अब आते हैं कि मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत जो भारतीय संविधान में राज्य की परिभाषा दी गई है वह क्या है। तो यहां पर गौर करने वाली बात है कि यह सिर्फ जो है भाग 3 और भाग 4 के लिए है, जबकि भाग 6 के लिए अनुच्छेद एक सौ बावन में अलग से राज्य की परिभाषा दी गई है, जिसके अंतर्गत यह कहा गया है कि जम्मू कश्मीर छोड़कर <coughs> बाकी भारत के सारे राज्य हैं वो राज्य की श्रेणी में आएगी। तो मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत राज्य की जो परिभाषा दी गई है उसका जिक्र किया गया है अनुच्छेद 12 में। अनुच्छेद 12 में STATE की परिभाषा दी गई है। और इसी बात को, ये तो हो गया एफ आर फंडामेंटल राइट्स के अंतर्गत, और अगर डीपीएसपी की बात करें तो डीपीएसपी के अंतर्गत अनुच्छेद 36 में, 36 में में भी इन्हीं बातों को दोहरा दिया गया है। अनुच्छेद 36 में लिखा गया है कि जिन अनुच्छेद 12 में राज्य का जो परिभाषा दी गई है, तो अनुच्छेद 36 में भी राज्य की परिभाषा उन्हीं संदर्भों के लिए मान्य होगा। ठीक है, ये देखिए संविधान के भाग तीन, भाग तीन में क्या है? मौलिक अधिकार है। और भाग चार, भाग चार में क्या है? तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, directive principle of state policy, short में इसको डीपीएसपी बोलते हैं। तो यहां के लिए हम राज्य के संदर्भों की बात करेंगे। भाग तीन में मौलिक अधिकार जो कि अनुच्छेद 12 से 35 तक है, और भाग चार के अंतर्गत राज्य के नीति निर्देशक तत्व डीपीएसपी जो कि अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक जिक्र किया गया है। तो मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत भारतीय संविधान में जो राज्य की परिभाषा दी गई है वो बहुत ही व्यापक है, और इसके अंतर्गत वैसे सारे बॉडीज को लाए गए हैं जो विधि बना सकते हैं, विधि को लागू कर सकते हैं, अध्यादेश जारी कर सकते हैं या अधिनियम जारी कर सकते हैं। इन सारे बॉडीज को राज्य माना गया है। तो इसके हम, इसको हम चार भाग में बांट सकते हैं। जो भी यहाँ पर राज्य की संज्ञा जिसको दी गई है इसको हम चार भाग में बांट सकते हैं। तो पहले भाग में देखिए, सबसे पहले आता है भारत की सरकार और भारत की संसद। भारत की जो सरकार है और भारत की जो संसद है, तो मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत जहां भी राज्य का जिक्र किया गया है उसका मतलब यह होगा भारत की सरकार यानी भारत का केंद्र सरकार, भारत का जो मंत्रिमंडल है और भारत की संसद यानी इंडियन पार्लियामेंट, तो ये राज्य कहे जाएंगे। दूसरे नंबर पर देखिए, जो राज्य की सरकारें हैं, तमाम जो 28 राज्य हैं और जो केंद्र शासित प्रदेश हैं जहां की सरकारों का गठन हुआ है, वो सारी सरकारें और वहां की विधानसभाएं, जो भी राज्य की सरकारें हैं और वहां जो विधानसभा है, तो उन सभी को भी राज्य कहा जाएगा। जब हम मौलिक अधिकार और राज्य की नीति निर्देशक तत्व का संदर्भ लेंगे तो जहां जहां राज्य का वर्णन किया गया है सब में ये उसका अर्थ जो है यहां से लिया जाएगा। अब बात करते हैं तीसरे नंबर पर। तो तीसरे नंबर पर जो भी स्थानीय प्राधिकारी हैं, स्थानीय प्राधिकारी, स्थानीय प्राधिकारी मतलब केंद्र सरकार और राज्य सरकार के अतिरिक्त एक और सरकार है जिसको कि हम बोलते हैं स्थानीय सरकार, तो लोकल बॉडीज। तो लोकल बॉडीज में क्या क्या आ जाएगा? ग्राम पंचायत आएगा, नगर पालिका आएगा, इसके अंतर्गत जिला बोर्ड आएगा, माइनिंग बोर्ड आएगा। यानी कहने का मतलब है कि राज्य का जब भी हम संदर्भ लेंगे मौलिक अधिकार और डीपीएसपी के अंतर्गत, तो उसमें जो भी स्थानीय प्राधिकारी है, जो लोकल बॉडीज हैं, जिनमें ग्राम पं-, ग्राम पंचायत है, नगर पालिका है, नगर पालिका के भी कई प्रकार होते हैं, नगर निगम होते हैं, उससे भी बड़ा महानगर निगम होता है, उससे थोड़ा छोटा चल जाए तो नगर पंचायत होता है। तो ये जो नगर पालिकाएं हैं तो इनको भी राज्य कहा जाएगा। इसके अतिरिक्त जो जिला द्वारा बोर्ड बनाया जाता है, जिला डिस्ट्रिक्ट बोर्ड या फिर माइनिंग बोर्ड, तो इन सभी को हम राज्य की श्रेणी में रखेंगे। अब बात करते हैं चौथे नंबर पर। चार भाग मैंने बताया था, एक दो तीन और चार। तो चौथे नंबर में अन्य प्राधिकारी। अन्य प्राधिकारी क्या है? तो वैसे सभी अन्य प्राधिकारी जिसके अंतर्गत जिन्हें किसी प्रकार का अधिनियम या अधिसूचना या फिर कोई विधिक निर्णय लागू करने का अधिकार मिला हुआ है। अब इसमें कौन-कौन आते हैं? तो कई सारे बोर्ड को अगर हम ले लें, जैसे कि मान लिया जाए एलआईसी, तो इन संस्थाओं द्वारा जब भी किसी नागरिक कल्याण या नागरिक अधिकार की बात की जाएगी, जो कि फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी में जिक्र किया गया है, तो उसके तहत इन्हें भी राज्य माना गया है। ओएनजीसी हो गया, एनटीपीसी हो गया। अन्य प्राधिकारी के अंतर्गत कुछ मैं सूची बताऊंगा कि जिन्हें अन्य प्राधिकारी के अंतर्गत रखा जा सकता है। तो ये जो कुछ उदाहरण है, इसके अलावे देख लीजिए, मैं एक सूची बताऊंगा कि किन-किन बॉडीज को अन्य प्राधिकारी के रूप में माना जाएगा जिसे कि STATE का दर्जा दिया गया है। क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत जो राज्य की परिभाषा है वो काफी व्यापक हो जाता है। तो इन व्यापकता में ये तीन के अलावे आप कारखाना वित्त निगम हो गया, यूनिवर्सिटी हो गए, विश्वविद्यालय, इसके अतिरिक्त कोई भी विधिक व्यक्ति हो गए जैसे कानूनी निगम, सरकारी कंपनी या रजिस्टर्ड सोसाइटी या international airport authority, Bharat petroleum Nigam limited, भारतीय सांख्यिकी संगठन, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, भारतीय खाद्य निगम, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी SAIL, centre inland water transport corporation, भागीदारी फॉर्म, सैनिक स्कूल सोसाइटी, बालक सहायता संघ, सरकारी सहायता प्राप्त जो भी स्कूल हैं जहां की पंचानवे प्रतिशत जो है वो सरकार अनुदान देती है, राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश, रेलवे बोर्ड, दिल्ली विकास प्राधिकरण, बैंक और बीमा कंपनियां, भारत संचार निगम लिमिटेड यानी बीएसएनएल, संघ लोक सेवा आयोग, यानी इस प्रकार के जो बॉडीज होंगे वो अन्य प्राधिकारी के अंतर्गत आएंगे और मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्व में इन्हें भी राज्य का दर्जा दिया गया है। अब हम बात करेंगे कि किन-किन को अन्य प्राधिकारी के अंतर्गत नहीं रखा गया है। क्योंकि कई सारे बोर्ड हैं, देखने में समानता लगेगा तो उसको हम देख लेते हैं जिन्हें कि राज्य का दर्जा नहीं दिया गया यानी अन्य प्राधिकारी के अंतर्गत नहीं रखा गया है। तो इसमें है आपका राष्ट्रीय शैक्षिक एवं अनुसंधान परिषद यानी एनसीईआरटी, इसको राज्य का दर्जा नहीं है। राष्ट्रीय सहकारी उपभोक्ता संघ, ICICI bank, Waqf board, council of scientific Indian research, board of control cricket India, तो और न्यायालय जो भी कोर्ट वगैरह हैं, तो इन सभी चीज़ों को, इन सभी बॉडीज को अन्य प्राधिकारी के अंतर्गत नहीं रखा गया है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक तत्व में राज्य की परिभाषा काफी व्यापक हो जाती है, जो मुख्य रूप से अनुच्छेद 12 में जिक्र किया गया है। अनुच्छेद 12 जो कि मूल अधिकार का पहला अनुच्छेद है, भाग 3 का पहला अनुच्छेद है, वहां पर राज्य की परिभाषा दी गई है। और इसी प्रकार अनुच्छेद 36 में, अनुच्छेद 36 जो कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी डीपीएसपी का पहला अनुच्छेद है, उसमें सिर्फ यह लिख दिया गया कि राज्य के परिभाषाओं को जो अनुच्छेद 12 में परिभाषित किया गया है वही राज्य के नीति निर्देशक तत्व के लिए भी लागू होंगे। और इसके अलावे भाग 6 में राज्य की एक अलग से परिभाषा दी गई है, वहां राज्य का संदर्भ अलग है। तो आज बस इतना ही। अ, मुझे आशा है, विश्वास है कि इस क्लास से आप लोगों को बहुत ही फायदा हुआ होगा। धन्यवाद। जय हिंद।